हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel mitra education hub में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए साइंस के टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। अगर आप अपने एग्जाम को लेकर सीरियस हैं तो आपको बता दें कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पे प्रीवियस पेपर कराए जाते हैं। अगर आप भी हमारे इस प्रीवियस पेपर की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर ही नहीं हमारे द्वारा कराए गए प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं, जहां पर आपको मिलेंगी कंप्यूटर की क्लासेस, साइंस की क्लासेस, इंग्लिश की क्लासेस, साथ ही साथ जल्दी आपको मिलने वाली है करंट अफेयर्स, जिससे आप अपने एग्जाम की तैयारी काफ़ी बेहतर तरीके से कर सकते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास का पहला क्वेश्चन। ये रहा आपके सामने। एक्स किरणें किस प्रकार की तरंग हैं? अनुदैर्ध्य, अनुप्रस्थ या चुंबकीय या फिर प्रत्यास्थ। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, विद्युत चुंबकीय तरंगे। जो हमारी एक्स किरणें हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगे किरणें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने। एक्स किरणें, एक्सरे का प्रयोग किस लिए किया जा सकता है? जमीन के नीचे सोने का पता लगाने के लिए, या फिर बहु बहुमूल्य पत्थर और हीरो में खराबी का पता लगाने में, या हृदय रोग का पता लगाने में, या फिर धातु को काटने और वेल्डिंग करने में। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि बहुमूल्य पत्थर और हीरो की खराबी का पता लगाने के काम किया में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि डेसिबल क्या है? ये एक संगीतवाद है, या शोर का तरंग दैर्ध्य है, या संगीत का एक स्वर है, या ध्वनि तरंग का ध्वनि स्तर का एक माप है। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ध्वनि स्तर का एक माप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने कि रात के समय आवासीय क्षेत्र में शोर का जो अनुमत जो स्तर है वो कितना होता है? 45 डेसिबल, 55 डेसिबल, 75 डेसिबल या 80 डेसिबल। आपको बता दें इसका right answer option number A, 45 decibel.
ये रात के समय में है, दिन के समय में 55 डेसिबल की ध्वनि इसका शोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपके सामने कि पराश्रव्य तरंग की आवृत्ति होती है विशिष्ट रूप से 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर, 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर, सॉरी बीस हज़ार किलो हर्ट्ज से ऊपर या 20 किलो हर्ट्ज से नीचे या जीरो टू किलो हर्ट्ज से ऊपर। इसका राइट आंसर होगा 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर, option number A. Next question देखते हैं। ये रहा आपके सामने। प्रकाश तंतु का प्रकाश बल्ब में प्रयोग की गई अधिकांश जो विद्युत शक्ति प्रकट होती है दृश्य प्रकाश के रूप में या अवरक्त किरणों के रूप में या पराबैंगनी किरणों के रूप में या प्रतिदीप्त प्रकाश के रूप में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, दृश्य प्रकाश के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से किसका ध्वनि के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है? दाब का, तापमान का, आर्द्रता का या घनत्व का? बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी दाब का ध्वनि के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। ध्वनि नहीं गुजर सकती जल से, स्टील से, वायु से या निर्वात से। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, निर्वात से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित द्रवों में से ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है स्टील में, वायु में, निर्वात में या जल में। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, स्टील में ध्वनि सबसे ज़्यादा तेज गति करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि ध्वनि का तारतम्य किस पर निर्भर करता है? आवृत्ति पर, तीव्रता पर या वेग पर या आयाम पर। तो आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आवृत्ति पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। चमगादड़ की ध्वनि कैसी होती है? श्रव्य, अवध्वनिक, अवश्रव्य या पराश्रव्य। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पराश्रव्य।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन कि चमगादड़ निम्नलिखित में से, चमगादड़ निम्नलिखित में से किस कारण अंधेरे में उड़ सकता है? वे अंधेरे में वस्तु को देख सकते हैं, उनकी टांगें कमजोर होती हैं और भूमि पर परभक्षी उन पर आक्रमण कर सकते हैं, या वे रोशनी की कौंध उत्पन्न करते हैं, या वे पराश्रव्य ध्वनि तरंग उत्पन्न करते हैं। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, वे पराश्रव्य ध्वनि उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि ध्वनि संचार में प्रेषण एंटीना द्वारा उत्सर्जित संकेत प्रतिबिंबित होते हैं समताप मंडल पर, ओजोन मंडल पर, आयन मंडल पर या क्षोभ मंडल पर। बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आयन मंडल में। जितने भी हमारे जो रेडियो संचार के जो हमारे एंटीनास होते हैं वो सब आयन मंडल के अंदर उपस्थित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एम आर आई निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? ध्वनि तरंग का, एक्स किरण का, पराश्रव्य तरंग का या चुंबकीय तरंग का? आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, चुंबकीय तरंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि ब्लैक बॉडी किसके विकिरण को अवशोषित कर सकती है? केवल निम्न तरंग दैर्ध्य या केवल मध्य तरंग दैर्ध्य या उच्च तरंग दैर्ध्य या सभी तरंग दैर्ध्यों को अवशोषित कर सकती है ब्लैक बॉडी? तो आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी तरंग दैर्ध्य को अवशोषित कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि एक मोल जल का द्रव्यमान कितना होता है? 18 ग्राम, 180 ग्राम, 90 ग्राम या 45 ग्राम? आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 180 ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि अशुद्ध कपूर को शुद्ध किया जाता है ऊर्ध्वपातन द्वारा, प्रभाजी क्रिस्टल द्वारा या प्रभाजी आसवन द्वारा या भापीय आसवन द्वारा। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ऊर्ध्वपातन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं शुद्ध जल का शुद्धतम रूप है नल का जल, वर्षा जल, भौम जल या आसुत जल। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आसुत जल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब दाब बढ़ता है, बढ़ जाता है तो जल का क्वथनांक बिंदु पर क्या फर्क पड़ता है? वो समान रहता है, बनने वाले वाष्प की मात्रा निर्भर करती है, या फिर कम हो जाता है या बढ़ जाता है। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा इसका जो क्वथनांक है वो बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से कौन प्रदूषण नहीं फैलाता? रबड़ का जलना, पेट्रोल का जलना, सौर ऊर्जा का प्रयोग या फिर सभी। सौर ऊर्जा का प्रयोग कभी भी कोई प्रदूषण नहीं फैलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ग्लूकोज किसका एक प्रकार है? पेंटोज शर्करा का, हेक्सोज शर्करा का, या टेट्रोज शर्करा या डाइओस शर्करा। बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, हेक्सोज शर्करा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप है? अमोनिया का, कार्बन डाइऑक्साइड का, नाइट्रोजन का या ऑक्सीजन का। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा option number B, carbon dioxide को शुष्क बर्फ के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपके सामने कि सूखी बर्फ किसका ठोस रूप है? वायु का, पानी का, कार्बन डाइऑक्साइड का या नाइट्रोजन का। इसका राइट आंसर होगा option number C, carbon dioxide का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भाप अंगार गैस किसका मिश्रण होती है? कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन का, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का, या कार्बन डाई कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का, या कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन का। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा option number C, carbon monoxide और हाइड्रोजन। ये लास्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जल गैस किसका संयोजन है? CO और H2O का, CO2 और CO का, या CO plus और H2 का, या CO2 और H2 का। आपको बता दें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस को ही चल गैस कहा जाता है, गैस का संयोजन कहा जाता है। ये थे हमारे आज की क्लास के मोस्ट टॉप ट्वेंटी फाइव ऐसे क्वेश्चन जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। अगर आपको हमारी ये क्वेश्चन अच्छे लगे, हमारे चैनल्स के क्वेश्चन, अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, अपनी तैयारी को करते रहिए। Thank you so much.